हेलो दोस्तों, मैं विक्रांत आपका आपके YouTube channel study with Vikrant में स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज हम देखते हैं एक सौ इक्यावन क्वेश्चन से लेकर के दो सौ तक, क्योंकि हमने सौ क्वेश्चन पार्ट वन में पढ़ाया, फिर पार्ट टू में हमने पचास एक सौ एक से लेकर के पचास तक पूरा किया और आज हम एक सौ इक्यावन से लेकर के दो सौ क्वेश्चन तक पूरा करेंगे, क्योंकि हमने दो सौ प्रश्नों को शामिल किया था। आपको चार पार्ट में इसे हमने उपलब्ध कराया है। पहली वीडियो चौवन मिनट पचपन मिनट की बनी थी और दूसरा सैंतालीस से पैंतालीस मिनट की लगभग बनी है, और आज तीसरा जो बना था तीसरा भी पैंतालीस से पचास मिनट का बना है। और आज जो ये पांचों चौथा वीडियो है, चौथा वीडियो भी लगभग यहाँ पर इसे हम पचास से पैंतालीस से पचास मिनट में बांटेंगे। पैंतालीस क्वेश्चन है, पचास क्वेश्चन है, तो लगभग पैंतालीस से पचास पर क्वेश्चन एक मिनट हम देंगे। तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं परीक्षा के दृष्टिकोण से, general studies हैं, यूपीएससी की परीक्षाओं में, पीसीएस की परीक्षाओं में, एनडीए, सीडीएस और एसएससी, बैंक, रेलवे और यूपीएसआई, बिहार एसआई, दिल्ली एसआई। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची संबंधित है। तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची संबंधित है राष्ट्रपति एवं राज्यपाल के संबंध में संबंध के संदर्भ में प्रावधान से, शपथ के प्रारूप से, आधिकारिक भाषाओं से, दल बदल कानून से, कंप्यूटर। तो यहाँ पर ये है कम दल बदल कानून से। तो आपका जो इसमें सही आंसर है वह है सी। तो सी है आधिकारिक भाषाओं से संबंधित है आठवीं अनुसूची। आते हैं और बावनवां क्वेश्चन है, कंप्यूटर नेटवर्क में एल एन एल ए एन तो किससे संबंधित है? एल ए एन लैन का तात्पर्य है large area network, local area network, और सी है local area network, local local art network. तो जो सौ बावन में आपका सही आंसर है वह है बी, लोकल एरिया नेटवर्क। तो एक सौ बावन में आपका जो सही आंसर है वह है बी आंसर। तो वहाँ पर बी आपका सही है, local area network. Local area network. आप अगर ट्रिपल सी के परीक्षाओं में दिए हैं तो वहाँ पर कई बार पूछा जाता है कि लोकल लैन का तात्पर्य क्या होता है, लैन से संक्षिप्त नाम है लैन, तो उसको आपको बताना है। आ, इसमें आप यहाँ आते हैं हम तिरपनवा क्वेश्चन। तिरपनवा है, इंटरनेट में प्रत्येक होस्ट कंप्यूटर पास होता है एक समान आईपी एड्रेस, एक यूनिक पंद्रह अंकों की संख्या, एक यूनिक आईपी एड्रेस, एक सामान्य नाम तथा संख्या, एक सामान्य नाम तथा सामान्य नाम तथा संख्या। तो एक सौ तिरपन में आपका जो राइट आंसर है वह सी, एक यूनिक आईपी एड्रेस। तो एक यूनिक आईपी एड्रेस होता है इंटरनेट में प्रत्येक होस्ट कंप्यूटर के पास। आते हैं चौवनवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक केशन सॉफ्टवेयर पैकेज नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन एक केशन सॉफ्टवेयर पैकेज नहीं है? Red Hat Linux, Microsoft Office, Adobe PageMaker, open open Office. तो आपका एक सौ चौवन में जो राइट आंसर है, एक सौ चौवन में आपका जो राइट आंसर है वह ए, रेड हैट लाइनक्स। तो रेड रेड हैट लाइनक्स एक सॉफ्टवेयर पैकेज नहीं है। आते हैं पचपनवा, इंटरनेट प्रौद्योगिकी में का तात्पर्य है। इंटरनेट प्रौद्योगिकी का तात्पर्य है dynamic name system, data name system, distributed name system, domain name system. तो इंटरनेट में प्रौद्योगिकी का तात्पर्य होता है वह डी, डोमेन नेम सिस्टम। तो डोमेन नेम सिस्टम। दोस्तों सर्दी है। तो छप्पनवा क्वेश्चन आते हैं, किस अस्थायी भाग में टेक्स्ट एवं अन्य डाटा को भंडारित कर बाद में किसी अन्य स्थान में चिपकाते हैं? किस अस्थायी भाग में टेक्स्ट और एवं अन्य डाटा को भंडारित कर बाद में किसी अन्य स्थान में चिपकाते हैं? ए है ROM, R O M, hard disk, clipboard, C D ROM, C D ROM. तो आपका इसमें जो छप्पनवे में राइट आंसर है वह है सी, क्लिपबोर्ड।
क्लिपबोर्ड के माध्यम से अन्य स्थान पर इसे हम पेस्ट करते हैं। जैसे हम किसी अक्षर को मार्क करके मार्क करके पेस्ट कर देते हैं दूसरी जगह, तो वहाँ पर वह चला जाता है। एक सौ सत्तावन क्वेश्चन है, रैम में ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना कहलाता है। तो रैम में R A M random access memory में ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना कहलाता है स्पूलिंग, बूटिंग, सेविंग और डी है बोरिंग। तो एक सौ सत्तावन में आपका जो करेक्ट आंसर है वह है बी, बूटिंग कहलाता है। तो रैम में ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना क्या कहलाता है? बूटिंग कहलाता है। तो आपको याद रखना है कि रैम में ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना क्या कहलाता है? बूटिंग। दोस्तों कंप्यूटर से संबंधित बहुत क्वेश्चन आते हैं परीक्षाओं में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। एक उच्च गति की स्मृति युक्त सीपीयू सीपीयू में प्रक्रिया के दौरान अस्थायी भंडारण हेतु प्रयुक्त होती है। एक रजिस्टर, एक बस, एक डाटाबेस और बैकसाइड बस। तो एक सौ अट्ठावन में आपका जो करेक्ट आंसर है वह ए, एक रजिस्टर भंडारण हेतु प्रयुक्त होती है। एक सौ उनसठवें में आते हैं, यू आर एल से तात्पर्य है। यू आर एल से तात्पर्य है universal record locator, uniform record locator, uniform resource locator, universal resources language. तो एक सौ उनसठवें में आपका जो करेक्ट आंसर है वह है सी। तो सी आपका जो है वह है universal uniform resource locator, uniform resource locator. अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ साठवें पर। एक सौ साठवां है, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में अंतिम क्रिया को परिवर्तित करने हेतु शॉर्ट कुंजी क्या है? M S Word Microsoft Word में डॉक्यूमेंट में अंतिम क्रिया को परिवर्तित करने हेतु शॉर्ट कुंजी क्या है? ये है control plus Y, control plus U, control plus X, control plus Z. तो आपका जो इसमें सही आंसर होगा वह होगा डी। तो control control plus Z, control plus Z होता है जो शॉर्ट कुंजी होती है वह डॉक्यूमेंट को परिवर्तित करती है।
एक सौ इकसठवां है, ऑफिस 2007 में एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट की फाइल को डॉक्यूमेंट फाइल का एक्सटेंशन होता है dot P P T, dot docs, T dot text, dot X L S. तो आपका जो इसमें सही आंसर है वह है तो एक सौ इकसठवां देखते हैं क्या है फिर से। ऑफिस 2007 में एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट की फाइल का एक्सटेंशन होता है dot P P T, dot docs, dot text, dot X L S. तो आपका इसमें जो राइट आंसर है वह है बी, तो dot docs, dot D O C S X, D O C X. अब आते हैं एक सौ बासठवां क्वेश्चन, कौन सा प्रोटोकॉल विभिन्न होस्ट को ईमेल की सुविधा प्रदान करता है? कौन सा प्रोटोकॉल विभिन्न होस्ट को ईमेल की सुविधा प्रदान करता है? F T P, S N M P, dot telnet और डी है एस एम टी पी। आपका जो एक सौ बासठवें में राइट आंसर है वह है डी। डी मतलब है S M T P, S M T P. अब आते हैं तिरसठवां क्वेश्चन, सॉफ्टवेयर जो आपको वेब पेज खोलने की आज्ञा देता है कहलाता है M S Office, interpreter, web browser, प्रचालन तंत्र। तो जो आपका इसमें सही आंसर है वह है C, web browser, web browser, web browser. तो वेब ब्राउजर जो है आपको खोलने की अनुमति देता है। आते हैं चौंसठवां क्वेश्चन है, एस क्यू एल से तात्पर्य है selected query language, extra struct query language, special question lesson, struct quick language. तो एक सौ चौंसठवें में आपका जो करेक्ट आंसर है वह है बी, स्ट्रक्ट क्वेरी लैंग्वेज। तो स्ट्रक्ट, स्ट्रक्ट क्वेरी लैंग्वेज आपका बी आंसर सही है।
पैंसठवां है, निम्नलिखित में से क्या कंप्यूटर का मस्तिष्क कहलाता है? कई बार पूछा जाता है परीक्षाओं में, और इसमें देखते हैं कौन सा सही आंसर होगा। तो क्या कंप्यूटर का मस्तिष्क कहलाता है? सीपीयू, निवेश इकाई, मॉनिटर, एल ए एल यू। तो आपका इसमें जो करेक्ट आंसर है वह है CPU, central processing unit CPU. अब आते हैं एक सौ छठवें में, एक एक सौ छठवां देखते हैं, एक मेगाबाइट के बराबर है एक सौ एक सौ चौबीस किलोबाइट, एक सौ चौबीस बाइट, एक सौ चौबीस टेराबाइट, एक सौ चौबीस गीगाबाइट। तो एक सौ चौबीस किलो एक मेगा जो एक मेगाबाइट के बराबर कौन है? तो एक मेगाबाइट के बराबर है एक सौ चौबीस किलोबाइट। तो एक एम बी बराबर पूछा जा रहा है, मेगाबाइट मतलब एक एम बी में कितने किलोबाइट होते हैं? तो एक एम बी में एक हज़ार चौबीस किलोबाइट होते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ए, यहाँ पर हमने जानकारी दिया है आपको, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। तो एक बिट होता है जीरो पॉइंट जीरो, एक बिट होता है जीरो, और एक जो बिट है चार बिट बराबर मिलता है एक निब्बल, आठ बिट बराबर होता है एक बाइट, और एक हज़ार बाइट बराबर होता है एक किलो बाइट। एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर होता है, एक हज़ार चौबीस बाइट बराबर होता है एक किलो बाइट, एक हज़ार चौबीस किलो बाइट बराबर होता है एक मेगाबाइट, मतलब यही एम बी में कन्वर्ट होता है। अब आते हैं फिर देखते हैं एक सौ चौबीस एम बी होगा तो एक जी बी होगा, और एक जी बी होगा जब एक सौ एक हज़ार चौबीस एम बी होगा। एक हज़ार चौबीस जब जी बी हो जाएगा तो एक टेराबाइट हो जाएगा, इसे कहते हैं शॉर्टकट में टी बी। तो एक टेराबाइट वो होगा, एक एक हज़ार चौबीस जब टी बी हो जाएगा तो एक पेंटाइट होगा, एक एक हज़ार चौबीस टेराबाइट पी बी होगा तो एक एक्स्ट्रा बाइट होगा। आपको बस केवल यहाँ तक याद रखना है, एक टेराबाइट तक, टेराबाइट तक याद रखना है आपको बस। अब आते हैं एक सौ सड़सठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन नाभिकीय विखंडन के लिए उत्तरदायी है? नाभिकीय विखंडन के लिए कौन सा कारक उत्तरदायी है? न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, ड्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। तो एक सौ सड़सठवें में आपका जो करेक्ट आंसर है वह है ए। तो ये मतलब है न्यूट्रॉन। तो न्यूट्रॉन जो है नाभिकीय विखंडन के लिए उत्तरदायी है, प्रमुख कारक है। तो न्यूट्रॉन की खोज की थी चैडविक ने।
तो परमाणु की खोज की थी रदरफोर्ड ने और इलेक्ट्रॉन की खोज की थी थॉमसन ने। तो इलेक्ट्रॉन की खोज की थी थॉमसन ने। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सौ अड़सठवां है, एक प्रकाश वर्ष समतुल्य है eleven point one zero three गुणे दस घात पाँच मीटर, नौ दशमलव चार छः वन गुणे दस घात पंद्रह मीटर, तेईस दशमलव चार छः गुणे चार छः चार दो गुणे दस घात पंद्रह, अठारह दशमलव दो तीन छः गुणे दस घात पंद्रह मीटर। तो एक प्रकाश वर्ष जो होता है, एक प्रकाश वर्ष होता है एक प्रकाश वर्ष होता है जो वह होता है नौ दशमलव चार छः वन गुणे दस घात पंद्रह मीटर। तो आपका इसमें बी करेक्ट आंसर होगा एक सौ अड़सठवें में। अब आते हैं इसमें एक्सप्लेन देख लेते हैं। वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तीन तीस हजार किमी प्रति सेकंड के वेग से तय करता है प्रकाश वर्ष कहलाता है। तीन लाख किमी प्रति सेकंड के वेग से तय करता है प्रकाश वर्ष कहलाता है। एसआई प्रणाली के अंतर्गत एक प्रकाश वर्ष नौ दशमलव चार छः दशमलव जीरो जीरो छः नौ गुणे दस घात नौ दस घात पाँच मीटर होता है। अब देखते हैं, अब पूछा जा रहा है सामान्य प्रकाश की तरंग दैर्ध्य का सही क्रम है। तो तरंग दैर्ध्य का सही क्रम है सामान्य प्रकाश का हरा नीला पीला, नीला पीला हरा, पीला नीला हरा और पीला हरा नीला। तो जो सामान्य प्रकाश की तरंग दैर्ध्य का सही मान है वह है सी वाला। तो सी वाला जो है पीला फिर नीला फिर हरा, यह प्रकाश की तरंग दैर्ध्य का सही क्रम है। फिर आते हैं अब एक सौ सत्तरवां क्वेश्चन। एक सौ सत्तरवां है, कवक मूल एक सहजीवी संबंध है। जीवाणु व उच्च पौधों की जड़ों में, फफूंद व उच्च पौधों की जड़ों में, शैवाल व आर्किड की जड़ों में, ब्रायोफाइट व आर्किड की जड़ों में। तो जो आपका इसमें सही आंसर है एक सौ सत्तरवें में, एक सौ सत्तरवें में आपका सही आंसर है बी, फफूंद व उच्च पौधों की जड़ों में कवक मूल सहजीवी का संबंध है।
एक सौ इकहत्तरवां है, मलेरिया का वाहक है एडीज इजिप्टी मच्छर, क्यूलेक्स पिपियंस मच्छर, एनोफिलीज मादा मच्छर, सीसी मक्खी। तो एक सौ इकहत्तरवें में आपका जो करेक्ट आंसर है वह है सी, एनोफिलीज गैम्बियाई मादा मच्छर। तो सी आपका मलेरिया का जो वाहक है एनोफिलीज गैम्बियाई मादा मच्छर आपका सही होगा। तो C is the correct answer. तो मलेरिया का कौन सा वाहक है? एनोफिलीज गैम्बियाई मादा मच्छर है, ना कि नर मच्छर। अब आते हैं हम एक सौ बहत्तरवां क्वेश्चन। एक सौ बहत्तरवां है, सिनोमोन वृक्ष का कौन सा भाग तथा औषधि के रूप में प्रयुक्त होता है? जड़ें, काष्ठ, पुष्प, कलियां, छाल। तो एक सौ बहत्तरवें में आपका जो करेक्ट आंसर है वह है डी, छाल जो होता है सिनेमोन वृक्ष का जो भाग है उसको औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो छाल का औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है सिनेमोन वृक्ष का। एक सौ तिहत्तरवां है, थायमीन की कमी के कारण, थायमीन की कमी के कारण होता है। थायमीन की कमी के कारण क्या होता है? थायमीन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है आपको बताना है। यह है बेरी बेरी, स्कर्वी, नपुंसकता, रिकेट्स। आपका जो इसमें सही आंसर है वह ए, बेरी बेरी होता है। स्कर्वी जो होता है वह विटामिन सी की कमी के कारण होता है और विटामिन सी का जो प्रमुख भाग है, जो प्रमुख तत्व होता है विटामिन सी किसमें पाया जाता है प्रमुख रूप से, तो आंवला में पाया जाता है। और डी है जो विटामिन डी की कमी से होता है, रिकेट्स होता है, जिसे हम कहते हैं सूखा रोग। तो आपको ध्यान ध्यान देना है कि रिकेट्स जो होता है सूखा रोग होता है या विटामिन डी की कमी से होता है। और विटामिन डी का जो प्रमुख स्रोत है वह है सूर्य का प्रकाश। और स्कर्वी जो है वह होता है सी के, विटामिन सी की कमी के कारण। और विटामिन सी के जो तत्व होते हैं आंवला, संतरा, नींबू, ये सब होते हैं, खट्टे पदार्थ होते हैं, अमरूद। एक सौ चौहत्तरवां है, मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम बताइए। तो मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम बताना है। अधिवृक्क ग्रंथि, थायराइड, यकृत, अग्नाशय। तो आपका जो इसमें एक सौ चौहत्तरवें में राइट आंसर है, एक सौ चौहत्तरवें में आपका जो राइट आंसर है वह है सी। सी मतलब यकृति, लीवर जो है सबसे बड़ी ग्रंथि है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर है, जिसका वजन वन पॉइंट फाइव के जी तक होता है।
अब आते हैं पचहत्तरवां क्वेश्चन, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ है? केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली, शिमला, ए है नई दिल्ली, बी है शिमला, सी है पंतनगर, डी है कटक। एक सौ पचहत्तर में जो करेक्ट आंसर है वह है बी, बी मतलब शिमला में केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान है। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। छिहत्तरवां क्वेश्चन है, कांड्रा तथा स्नायु है, कांड्रा तथा स्नायु है पेशी ऊतक है, उपकला ऊतक है, संयोजी ऊतक है, कंकाल ऊतक है। तो एक सौ छिहत्तरवें में जो करेक्ट आंसर है वह है सी, सी मतलब संयोजी ऊतक है। तो कांड्रा एक जो स्नायु है, कांड्रा तथा स्नायु है वह संयोजी ऊतक है। तो सी आपका करेक्ट आंसर होगा। अब आते हैं सतहत्तरवां क्वेश्चन, सतहत्तरवां एक सौ सतहत्तर यहाँ पर हमने मेंशन नहीं किया है। किस रक्त समूह में प्रतिरक्षी नहीं होते हैं? किस रक्त समूह में प्रतिरक्षी नहीं होते हैं? ए बी ओ ए बी, तो ए इसमें है ए बी, ये है ओ और ये है ए बी। तो जो रक्त रक्त समूह होता है, जो रक्त समूह होता है ए बी, उसमें प्रतिरक्षी नहीं होते हैं। तो ए बी में प्रतिरक्षी नहीं होते हैं, ये आपका सही है। तो A is the correct answer. तो इसमें ए और बी में प्रतिरक्षी समूह नहीं होते हैं। एक सौ अठहत्तरवां है, उत्साह के लक्षणों में कौन सा हार्मोन अधिक मात्रा में स्रावित होता है? तो आप जब खुश होते हैं, उत्साहित होते हैं, तो कौन सा हार्मोन अधिक मात्रा में उस स्रावित होता है? उसका नाम है वैसो, वैसोप्रेसिन, रिलैक्सिन, एड्रीनेलिन और डी है टेस्टोस्टेरोन। और इसमें जो आपका करेक्ट आंसर है अठहत्तरवें में वह है सी, एड्रीनेलिन। तो एड्रीनेलिन जब आप उत्साहित होते हैं तो इसके वजह से होता है, ये हार्मोन स्रावित होता है।
एक सौ उनासीवां क्वेश्चन है, परिशोधित एल्कोहल स्पिरिट किस किसमें पाया जाता है, किससे पाया जाता है? तो परिशोधित एल्कोहल प्रभाजी आसवन से, भाप आसवन से, स्थिर क्वाथी आसवन से, निर्वात आसवन से। तो आपका जो इसमें सही आंसर है वह सी, सी है स्थिर क्वाथी आसवन से, स्थिर क्वाथी आसवन से परिशोधित अल्कोहल स्पिरिट किया जाता है। तो परिशोधित एल्कोहल स्पिरिट जो होता है वह इस स्थिर क्वाथी आसवन से स्पिरिट किया जाता है। एक सौ अस्सीवां क्वेश्चन है, गैमेक्सिन नामक कीटनाशक रासायनिक नाम है। गैमेक्सिन कीटनाशक नाम का रासायनिक नाम क्या है? DDT, benzene hexachloride, chlorine hexachlorobenzene. तो एक सौ अस्सीवें में आपका जो करेक्ट आंसर है वह है बी, बी मतलब benzene hexachloride. Benzene hexachloride gammexane का रासायनिक नाम है। और इसमें एक सौ इक्यासीवां है, साधारण शर्करा का प्राकृतिक कौन सा है? तुलसी पत्र, एलोवेरा पत्र, दालचीनी छाल, स्टीविया पत्र। आपका जो एक सौ इक्यासीवें में राइट आंसर है वह है डी, स्टीविया पत्र। तो हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बयासीवां पे, यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा है छियालीस, सत्तर, अट्ठाईस, तिरसठ। आप सबको पता होगा, बहुत आसान क्वेश्चन है। तो एक सौ जो बयासीवां में आपका राइट आंसर है वह है ए, छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन पाया जाता है यूरिया में। तिरासीवां क्वेश्चन है, जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान की सौ डिग्री गर्म बर्फ को अस्सी से सौ डिग्री अस्सी से डिग्री सेल्सियस से के सौ ग्राम जल के साथ मिलाया गया, मिश्रण के अंतिम ताप का मान क्या होगा? फिर से क्वेश्चन पढ़ देते हैं। जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान की सौ ग्राम बर्फ को अस्सी डिग्री सेल्सियस के सौ ग्राम जल के साथ मिलाया गया, मिश्रण के अंतिम ताप का मान क्या होगा? जीरो डिग्री सेल्सियस, बीस डिग्री सेल्सियस, सी है चालीस डिग्री सेल्सियस, डी है नब्बे डिग्री सेल्सियस। तो एक सौ तिरासीवें में आपका जो सही आंसर होगा वह होगा ए, तो जीरो डिग्री सेल्सियस मान होगा। जब सौ ग्राम जल के साथ मिलाया जाएगा तो उसका मान होगा जीरो डिग्री सेल्सियस। उत्तराखंड में निचली पहाड़ियों से ऊपर की ओर पर्वतारोहण में पर्वतारोहण में संभवतः निम्न वृक्ष क्रम दिखाई देगा।
देवदार, चीड़, पाइन, भोजपत्र, साल और चीड़, पाइन, साल, भोजपत्र, देवदार, साल, भोजपत्र, चीड़, पाइन, देवदार, साल, चीड़, पाइन, देवदार। तो आपको वृक्ष का क्रम बताना है। जो एक सौ चौरासीवा में आपका जो इसमें क्रम होगा वह होगा डी वाला, साल दिखाई देगा तब भोजपत्र, फिर चीड़, फिर पाइन, फिर देवदार। ये सॉरी ये होगा इसमें हमने वहाँ पढ़ दिया साल, चीड़, पाइन, देवदार। अब आते हैं पचासीवा क्वेश्चन। पचासीवा है भोजपत्र पौधों तथा जंतुओं की द्विनाम पद्धति का जनक किसे कहा जाता है? भोजपत्र पौधों तथा जंतुओं की द्विनाम पद्धति का जनक किसे कहा जाता है? Charles Darwin, Carl Linnaeus, A R Wallace, D है जे डी जे डी हुकर। तो आपका जो एक सौ पचासवें में करेक्ट आंसर है वह है बी, कार्ल लीनियस को भोजपत्र पौधों तथा जंतुओं को द्विनाम पद्धति का जनक कहा जाता है। एक सौ छियासीवां है पौधों की लंबाई वृद्धि के लिए उत्तरदायी प्रमुख हार्मोन है। तो किस हार्मोन के कारण पौधों की लंबाई बढ़ती है? साइटोकाइनिन, इथाइलिन, जिब्रेलिन और डी है ऑक्सिन। तो आपका जो इसमें सही आंसर है वह है, इसमें कंफ्यूजन है दोस्तों कौन है इसमें, हम जिब्रेलिन को मान लेते हैं। आपको हम जो भी करेक्ट आंसर होगा उसके माध्यम से आपको हम उस कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे। ये कंफ्यूजन है, एक सौ छियासीवां नंबर क्वेश्चन करेक्ट नहीं है क्योंकि आयोग ने भी इसमें कोई उत्तर सही से नहीं बताया है। यहाँ पर ये देखिए हमने यहाँ पर लिखा भी है एथिलीन गैसीय रूप से पौधों में पाए जाने वाला हार्मोन है। इसके द्वारा पौधों की लंबाई में वृद्धि होती है। इस हार्मोन का निर्माण पौधे के प्रत्येक भाग में होता है, जबकि एथिलीन यहाँ पर ऑप्शन ही नहीं दिया, आ, दिया तो है, यही है आपका बी आपका सही माना जाएगा। तो बी आपका हम मान लेते हैं। अब आते हैं सत्तासीवां क्वेश्चन, कौन से दो ताप मापांक समान होते हैं? तो कौन से दो तत्व ऐसे हैं, दो चीज़ ऐसे हैं जिनके मापांक समान होते हैं, इक्वल होते हैं? सेल्सियस एवं फारेनहाइट, फारेनहाइट एवं केल्विन, केल्विन एवं सेल्सियस, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो आपका जो इसमें सही आंसर है वह है डी, इसमें से कोई नहीं होता है जिसका माप मापांक समान होता है। एक सौ अट्ठासीवां है, मनुष्यों में किस गुणसूत्र की अधिकता के कारण डाउन सिंड्रोम मंगोलियाड इडियट पाया जाता है? किस गुणसूत्र की अधिकता के कारण डाउन सिंड्रोम पाया जाता है? गुणसूत्र संख्या इक्कीस, गुणसूत्र एक्स, गुणसूत्र वाई, गुणसूत्र पंद्रह प्लस एक्स गुणसूत्र। तो जो एक सौ अट्ठासी में आपका सही आंसर है वह ए, गुणसूत्र संख्या इक्कीस के कारण डाउन सिंड्रोम पाया जाता है। तो आपका ए इसमें सही है, एक सौ अट्ठासी में ए आपका करेक्ट आंसर है।
एक सौ उन्नासीवां क्वेश्चन है, नवासीवां क्वेश्चन है, आकाश नीला दिखाई देता है क्योंकि सूर्य प्रकाश में नीला प्रकाश अधिक है। वातावरण में वायु के कणों द्वारा सूर्य प्रकाश का प्रकीर्णन होता है। वातावरण में प्रदूषण द्वारा सूर्य प्रकाश का प्रकीर्णन, अन्य रंगों का खगोलीय पिंडों द्वारा अवशोषण। इसमें आपका जो सही आंसर है वह है बी, वातावरण में वायु के द्वारा, वातावरण में वायु के द्वारा कणों द्वारा सूर्य प्रकाश का प्रकीर्णन। तो आपका इसमें हम एक्सप्लेन कर देते हैं, बल्कि प्रकीर्णित रंगों को देखते हैं तो कि बैगनी तत्पश्चात जामुनी एवं नीले लघु एवं तरंग दैर्ध्य के कारण का प्रकीर्णन सर्वाधिक होता है, इसलिए हमें नीला दिखाई देता है। तो तरंग दैर्ध्य के कारण प्रकीर्णन सर्वाधिक होता है, इसलिए हमें नीला दिखाई देता है। तो आपका इसमें जो सही आंसर था वह था बी। अब हम आते हैं एक सौ नब्बेवां क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने, बी। इसमें आपका ए है रदरफोर्ड, बी है जे जे थॉम्सन, नील बोर, जेकाई जेका। तो आपका इसमें जो करेक्ट आंसर था वह जे जे थॉम्सन है। हमने आपको पहले ही बता दिया था इसी अभ्यास में। एक सौ इक्यानवेवा है, असंवहनी पौधों में निम्न नहीं पाई जाती है। तो क्या नहीं पाई जाता है देखना है। विभाज्योतक कोशिकाएं, जाइलम वाहिनियाँ, पेरेन्काइमा कोशिकाएं, बाह्य भित्ति, बाह्य भित्ति। तो एक सौ इक्यानवे में आपका जो राइट आंसर है वह है बी। बी मतलब जाइलम वाहिनियाँ नहीं पाई जाती हैं असंवहनी पौधों में। तो आपका B is the correct answer, एक सौ इक्यानवे का बी करेक्ट आंसर है। निम्न रोग का परीक्षण इलीसा द्वारा संभव है, एड्स, पोलियो, टाइफाइड, कैंसर। तो आपका जो बानवे में करेक्ट आंसर है वह है एड्स, ए। जो ए है एलिसा का जो परीक्षण संभव है एड्स में संभव है। एक सौ तिरासीवा है, अवायवीय, अवायवीय श्वसन द्वारा ग्लूकोज के एक अणु से एटी अणु बनते हैं। तो अड़तीस, छत्तीस, बारह, दो। तो अवयवी श्वसन द्वारा ग्लूकोज के एक अणु से कितने एटी अणु बनते हैं? तो जो बनते हैं वह है दो, दो अणु बनते हैं, दो एटी अणु बनते हैं। अब आते हैं विटामिन ट्वेल्व, बी ट्वेल्व का नाम, वैज्ञानिक नाम है रेटिनल, राइबोफ्लेविन, साइनोकोबालामिन और डी है एड्रीमिन, एड्रामिन। तो आपका जो एक सौ चौरानवे में राइट आंसर है वह है सी। सी मतलब है साइनोकोबाल्मिन। तो आपको जान, आपको जानकर आश्चर्य होगा जो चावल का मॉड होता है, जो चावल आप धोते हैं उसमें जो सफ़ेद तत्व होता है उसका नाम भी होता है, उसमें जो तत्व पाया जाता है वह विटामिन बी ट्वेल्व होता है। तो चावल में जो धोने पर मिलता है सफ़ेद सफ़ेद होता है उसे मॉड कहते हैं, वह vitamin B twelve, vitamin B twelve होता है, उसमें पाया जाता है। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग उपयोग बैटरी, लेड ग्लास तथा जंग रोधक प्राइमर पेंट का निर्माण में लाल वर्णक के रूप में होता है? P B Z O, P B O, C R O, P B O H twice. तो आपका जो इसमें राइट आंसर है वह ए पी बी जेड ओ। तो जंग रोधक प्राइमर पेंट के निर्माण में लाल वर्णक के रूप में जो होता है उसका नाम है पी बी जेड ओ। जल शोधन में किसका प्रयोग होता है? सूक्ष्म तरंगों, पराबैंगनी किरणें, यक्ष किरणें और रक्त किरणें। तो आपका जो इसमें सही आंसर है वह है बी पराबैंगनी किरणें। तो पराबैंगनी किरणें जल शोधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। एक सौ सत्तानवेवा है, जनवरी 2019 में प्रिंट मीडिया में खोजी पत्रकारिता के लिए Ramnath Goenka excellence in journalism award किसे दिया गया था? तो 2019 में प्रिंट मीडिया में खोजी पत्रकारिता के लिए गोयनका एक्सीलेंस पुरस्कार किसे दिया गया? आनंद कुमार पटेल को, सुशांत कुमार को, एस विजय कुमार को, मृदुला चारी को। तो आपका जो इसमें राइट आंसर है वह सी है, एस विजय कुमार को दिया गया था। तो एस सी आंसर आपका सही है। तो गोय-, रामनाथ गोयनका पुरस्कार जो दिया गया था वह एस विजय कुमार को दिया गया था। अट्ठानवे क्वेश्चन है, वर्ष 2019 के प्रारंभ में सबसे पहले कौन सा देश पाबुक नाम के तूफान से बुरी तरह प्रभावित हुआ है? जापान, श्रीलंका, इंडोनेशिया, थाईलैंड। तो एक सौ अट्ठानवे में आपका जो करेक्ट आंसर है वह है डी, थाईलैंड जो है पाबुक नामक तूफान से बुरी तरह प्रभावित हुआ है। तो थाईलैंड में आया था पाबुक तूफान। निन्यानवे क्वेश्चन है, 3 से 7 जनवरी 2019 में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चौथे क्रिकेट टेस्ट मैच के दौरान किस बीमारी की जागरूकता हेतु धनराशि इकट्ठी की गई? एड्स, फेफड़ों का कैंसर, ब्रेस्ट का कैंसर, दिल का दौरा। तो आपका जो निन्यानवे में राइट आंसर है वह सी है, ब्रेस्ट कैंसर के द्वारा, ब्रेस्ट कैंसर की सहायता के लिए, जागरूकता के लिए धनराशि इकट्ठा की गई थी। और दो लास्ट क्वेश्चन है दो सौवां, जनवरी 2019 में हुए छिहत्तरवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड में किसे चलचित्र ड्रामा में सर्वोत्कृष्ट अभिनय के लिए अवार्ड दिया गया? Glenn Close, Lady Gaga, Nicole Kidman, Rosamund Pike. तो आपका जो इसमें करेक्ट आंसर है वह ए ग्लेन क्लोज को दिया गया था। तो ग्लोन, ग्लेन क्लोज को दिया गया था गोल्डन ग्लोब अवार्ड।
बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। सर्दी है, हमें थोड़ा सा इसमें आपको कोऑपरेट करना होगा और पुनः स्वस्थ होने पर आपको अच्छे से क्लास उपलब्ध होगी, कोई डिस्टर्ब नहीं होगा। तो बस दोस्तों आप समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद।